Hi friends, welcome back to my channel pa the english tutor. Today's poem is Ball Poem written by John Berryman. अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, उसका ओवरव्यू देख लेते हैं। तो हमारी लाइफ में कई सारी ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं, हमारे सामने कई सारी चुनौतियाँ आती है, लेकिन हमें क्या करना पड़ता है, हमें उसका डटकर सामना करना पड़ता है और उन चीज़ों से हम अलग-अलग तरह से उसको टैकल करना सीखते हैं। ओके, यह चीज़ पोएट यहाँ पर बताना चाहता है। इवन ये, ये भी समझा रहे हैं, मतलब ये पूरा पॉइंट समझाने के लिए वो एक छोटे बच्चे का एग्जाम्पल ले रहे हैं। ओके, और जिसकी बॉल कहते हैं कि खेलते खेलते वो पानी में गिर जाती है और बच्चा बहुत उदास हो जाता है। वो सोचने लगता है कि काश ये बॉल मेरे पास वापस आ जाए। पोएट कुछ डिस्टेंस पर बैठे बैठे ये सब कुछ सीन देख रहे होते हैं। वो सोचते हैं कि मैं क्यों ना उस बच्चे को एक बॉल ला के दे दूँ। ओके, लेकिन फिर उसको तुरंत, मतलब उनको ऐसा लगता है कि मुझे उस बच्चे को एक बॉल दे देनी चाहिए क्योंकि वो इतना उदास है। फिर उन्हें तुरंत अपनी मिस्टेक रियलाइज़ होती है और वो सोचते हैं कि अगर आज मैंने इस बच्चे की मदद कर दी, क्योंकि आज इसके सामने ये नई बॉल, मतलब बॉल दे दी, तो वो चुनौतियों का सामना करना कभी नहीं सीखेगा। उसको हर चीज़ इंस्टेंट मिल जाएगी, उसे ये चीज़ का एहसास नहीं होगा। Okay, now let's see one by one, line by line. Okay, let's see. तो पोएट क्या बोलते हैं, what is the boy now who has lost his ball, what, what is he to do? I saw it go merrily merrily bouncing down the street and then merrily over there it is in the water. So at very first poet पूरा सीन डिस्क्राइब करते हैं, ओके, कि कैसे वो देख रहे थे ये बच्चा बॉल से खेल रहा था और अचानक खेलते खेलते उसकी बॉल पानी में गिर जाती है। किस तरह से वो स्ट्रीट से होकर और पानी में गिर जाती है। वो बोलते हैं कि मैंने ये सारा सीन अपनी आँखों से देखा है। वो सोचते हैं कि what is the boy now, अब ये बच्चे का क्या होगा, मतलब उस, वो इससे इतना अटैच है और उसी की बॉल इस तरह से हंसते खेलते मैरीली बाउंसिंग, ये किसके लिए यूज़ हुआ है, बॉल के लिए, कि वो बॉल हंसते खेलते कैसे स्ट्रीट में से गुजरते हुए पानी के अंदर गिर गई। ओके, अब देखते हैं आगे क्या बोलते हैं poet. No use to say oh there are other balls, an ultimate shaking grief fixes the ball as he stands rigid, trembling, staring down all his young days into the harbour where his ball went. I would not intrude on him a dime, another ball is worthless. Now he senses first responsibility. So it means that ये चीज़ हमारे साथ भी होती है। कई बार हमें कई चीज़ बहुत ज़्यादा प्यारी होती है, तो ठीक है, हमारे टॉयज़ हो या कई सारी ऐसी चीज़ें होती है जिसको जो हमसे जब दूर जाता है तब हमें उसका एहसास होता है।
कई बार ऐसे रिश्ते भी होते हैं कि रिश्तों, वो रिश्ते जब हमसे दूर जाते हैं तब हमें उसका एहसास होता है। तो उसी तरह से यहाँ पे भी क्या है भाई, दो मीनिंग है कि अकॉर्डिंग टू चाइल्ड वो बॉल उसकी सबसे प्यारी फेवरेट थी, और सेकेंडली जब हम बड़े हो जाते हैं तो हमें हमारी लाइफ में कई बार ऐसा हो जाता है कि कई चीज़ों में से कुछ चुनना पड़ता है, वो ही हमें वो चीज़ इतनी प्यारी होती है कि हमें लगता है उसके सामने कोई दूसरा ऑप्शन नहीं चलेगा। नो डाउट बॉल्स बाज़ार में बहुत मिलती हैं, लेकिन हमें जो चाहिए we, we are attach to that particular one, okay, जिसके साथ वो बचपन में खेला है। ओके, पोएट बोलते हैं कि ये बच्चा ऐसे खड़ा है जैसे उसको कोई शौक लग गया हो, वो शिवरिंग, वो ध्रुज रहा है, ठीक है, और उसको सब कुछ याद आ रहा है कि किस तरह से बचपन में वो उसके साथ खेला करता था। He is small till today also, but फिर भी उसकी सारी मेमोरीज उसके साथ जुड़ी हुई हैं, उसकी यादें हैं उस बॉल के अंदर। वो ये सब कुछ सोच रहा है कि काश ये बॉल मेरे पास वापस। फिर देखो यहाँ पे पोएट बोलते हैं ना कि I would not intrude on him I a dime a dime another ball is worthless. तो उसका मतलब क्या है कि पोएट सोच रहे हैं कि काश मैं उसको दूसरी बॉल दे दूं, क्या होगा, थोड़े पैसों की तो आएगी, दे देता हूँ। फिर लेकिन तभी उनको तुरंत एहसास होता है कि नहीं, वो पैसे उसके लिए मायने नहीं रखते, दूसरी बॉल उसके लिए मायने नहीं लगती, all these things are worthless, क्योंकि उस बच्चे को वो पर्टिकुलर बॉल से अटैचमेंट था, ओके, ना कि सिर्फ बॉल से। अब यहाँ पर पोएट रेस्पॉन्सिबिलिटी वर्ड का यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि, क्योंकि ये बच्चे को समझ में आना चाहिए कि रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है। अगर उसको उस बॉल से खेलना है तो उस बॉल का ध्यान रखने की रेस्पॉन्सिबिलिटी भी उसकी है, ओके। तो इसीलिए वो सोचते हैं कि इस बच्चे को जब तक अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी समझ में नहीं आएगी वो लाइफ में कुछ नहीं कर पाएगा। आज पहली बार उसके सामने कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी आई है, उसके सामने कोई चुनौती आई है, ओके। अब इस वर्ड में कई मटेरियलिस्टिक चीज़ें मतलब कि पसंद आती हैं, मगर हमें उसकी, लेकिन हमें उन मटेरियलिस्टिक चीज़ें जो हैं उनके प्रति भी हमें हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ में आनी चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि अगर हमारे, हमको कुछ चीज़ दी गई है तो हमें उसका किस तरह से ध्यान रखना है। तो पोएट यही सोचते सोचते वापस से वो अपना इरादा बदल देते हैं। नहीं तो वो चाहे तो क्या था, वो एक दोबारा उसको बॉल गिफ्ट कर सकते थे ना, but he thought that no, it will be of no use for this child. Now poet says, in the world of possessions, people will take balls, balls will be lost always, little boy, and no one buys a ball back. Money is external. He is learning well behind his desperate eyes. The Epistemology of loss, how to stand up, knowing what every man must one day know and most knows many days, how to stand up. तो इसका मतलब क्या होता है कि यहाँ बॉल सिर्फ बॉल के लिए नहीं, रिश-, रिश्तों के लिए भी यूज़ किया गया है, ठीक है। बॉल तो एक गई दूसरी आ जाएगी, ओके, लेकिन उसको अपनी जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए। पैसे यहाँ पे कोई इतने इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, okay, we are not giving most important to the money, लेकिन यहाँ पे इम्पॉर्टेंट क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटी। जिस तरह से यहाँ बॉल की बात हो रही है उस तरह से हम रिश्तों की बातें कर सकते हैं, ठीक है। हम रिश्ते समझ सकते हैं कि लाइफ की चीज़ों के लिए भी उसे यह मतलब पोएट ये सब सिखाना चाहता, उसे इसी तरह से रिश्तों का भी ख्याल रखना चाहिए। नहीं तो क्या होगा, जिस तरह से कई चीज़ें, रिश्ते, ये सारी चीज़ें उसके हाथ से कहीं ना कहीं छूटती चली जाएगी, ठीक है, वो उन सब चीज़ों को खो देगा। पैसा दैट इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, लेकिन वो डेस्परेट ईगो, मतलब कि वो सीख रहा है, उसको समझ में आ रहा है कि ये मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी थी जिसका मैंने ध्यान नहीं रखा, और वो वापस ऐसी गलती नहीं होने देगा। मतलब ये बच्चे को लॉस्ट मतलब क्या होता है उसका, उसका अंदाज़ा होना चाहिए, उसके बारे में उसको समझ में आना चाहिए और वो मूव ऑन करना है उसको, उससे किस तरह से आगे बढ़ना है, कैसे वो कर... हमारी लाइफ में कई चुनौतियाँ आती है, लेकिन ये सारी चीज़ें हमको हमारी लाइफ की छोटी-छोटी चीज़ों से ही समझने मिलती है। Okay, so now chapter is clear. Now let's see figure of speech used in this poem. तो सबसे पहले इसमें क्या है, एनाफोरा। एनाफोरा मतलब कि repeated words in many time. जैसे कि देखो आप फर्स्ट लाइन में दिया है दो बार व्हाट व्हाट, देखिए एक का एक वर्ड रिपीट हुआ है, ठीक है। फिर सेकंड क्या है, रिपीटेशन। अब रिपीटेशन मतलब कि वर्ड, तो यहाँ पे भी वही है, व्हाट रिपीट हुआ है कई बार, तो that is repetition also. Now the third is imagery. यहाँ ऐसा बोल रहे हैं कि बॉल मेरीली बाउंसिंग, ठीक है, तो बॉल कभी खुश होकर बाउंस नहीं करती है, लेकिन ये चीज़ क्या है, इमेजिनरी। ये पोएट की एक सोच है, ठीक है, तो उस सोच को इंडिकेट करने के लिए यहाँ पे ये यूज़ हुआ है। That's why we will consider it as a imagery figure of speech. Now the last one is alliteration. Alliteration आप सभी को पता है, मैं कई बार बता चुकी हूँ। No one buys the ball back. यहाँ पे क्या है, B, the particular letter B is repeated many times, okay, within a line, तो वो क्या हो गया, alliteration. Now it is clear. जो राइमिंग स्कीम है, राइमिंग स्कीम, राइमिंग पैटर्न इसके अंदर नहीं है। Thank you. Hope the chapter is clear. If still you are having any doubt, you can ask me in the comment section. Thank you.